हेलो हेलो, जय हिंद दोस्तों। तो चलिए आज के क्लास में हम लोग देखेंगे भारत का जनसंख्या के दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश। तो आइए चलते हैं उत्तर प्रदेश, यानी हम लोग उत्तर प्रदेश के बहुत सारे जानकारी को यहाँ पे जानेंगे कि उत्तर प्रदेश में क्या है और क्या नहीं है। और उत्तर प्रदेश में बहुत सारे धार्मिक स्थल से लेकर के पर्यटन स्थल भी आपको विराजमान है। और आगरा की ताजमहल की तो खैर बातें नहीं है, क्योंकि आप जान लीजिए कि आगरा तो पूरे विश्व में अपना एक अलग पहचान रखता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। चलिए देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश में रेलवे नेटवर्क में भारत में प्रथम स्थान पर है। उत्तर प्रदेश का जो रेलवे स्टेशन है, चारबाग रेलवे स्टेशन, जो पूरे भारत में प्रथम स्थान पर है, क्योंकि इसका रेलवे नेटवर्क जो है पूरे भारत में सबसे बड़ा है और ये प्रथम स्थान पे आता है। ठीक है, तो ये तो फर्स्ट बात है, आप समझ गए उत्तर प्रदेश का रेलवे नेटवर्क की। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश से जुड़ी और बातें। अब देखिए यहाँ पे जो आप दिख रहे हैं, ये जो है आपको, ये जो चित्र हम लिए हैं, ये आपको लखनऊ का इमामबाड़ा है। ठीक है ना, इमामबाड़ा का यह चित्र है। आप कभी लखनऊ जाओ तो इस जगह पे ज़रूर घूमो, क्योंकि लखनऊ उत्तर प्रदेश की क्या है, राजधानी है। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी जो है ये लखनऊ है और लखनऊ में ही इमामबाड़ा है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो हैं योगी आदित्यनाथ हैं। ठीक है, जो इनका यहाँ पे इमेज आपको दिखाया जा रहा है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश में। आगे चलिए, उत्तर प्रदेश के लिए हम सबसे पहले इसका क्षेत्रफल देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल जो है वो है आपको दो लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ छियासी किलोमीटर जो है इसका क्षेत्रफल है। अगर जिला की बात करते हो तो उत्तर प्रदेश में जो जिला है, जो डिस्ट्रिक्ट है, वो आपको पचहत्तर है, सेवेंटी फाइव ज़िले हैं उत्तर प्रदेश में। अगर भारत के महत्वपूर्ण राज्य के जिलों की संख्या अगर आप नहीं जानते हैं तो इसका भी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आप जाइए प्लेलिस्ट में उसको देख सकते हैं। चलिए आगे देखिए, ये जो चित्र आपको दिख रहा है ये है आपको सारस क्रेन। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश की जो राजकीय पक्षी जो है ये सारस क्रेन होता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए, अभी की वीडियो में सिर्फ उत्तर प्रदेश की बातें की जाएगी, दूसरा किसी भी राज्य की बात नहीं होगा। चलिए आगे देखिए, उत्तर प्रदेश की राजकीय पशु जो है ये है आपको बारह सिंघा। उत्तर प्रदेश की जो राजकीय पक्षी है ये बारह सिंघा होता है। ये बहुत मतलब कि ज़बरदस्त एक जानवर होता है। आगे चलिए, भारत का सबसे पुराना हवाई पुराना हाई कोर्ट जो है ये प्रयागराज में है। कहाँ पे है? भारत का सबसे पुराना अगर हाई कोर्ट की बात करते हो तो ये प्रयागराज में है, ठीक है। ये हाई कोर्ट का दृश्य है, ठीक है। तो चलिए, मैं आशा करता हूँ कि उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई ये बातें को आप समझ गए होंगे। आप हमें और भी राज्य की अगर जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट में बताएं, उस राज्य के लिए मैं आपको अलग से एक वीडियो अपलोड करेंगे।